बारिश में डूब गया शहर, स्कूलों की हुई छुट्टी, दफ्तर बंद। महाराष्ट्र के नागपुर में एक बार फिर मौसम का मिजाज बदल गया है। यहां बीती रात से हो रही मूसलाधार बारिश टोरेंशियल रेन के चलते जनजीवन अस्त व्यस्त है। बारिश का पानी लोगों के घरों में घुस आया है। अचानक हुई बारिश और जलभराव रेन एंड वाटर लॉगिंग के चलते प्रशासन ने शनिवार को स्कूलों में छुट्टी का ऐलान किया है। बता दें, Nagpur bus stand, railway station, दफ्तर और स्कूलों सहित लगभग सभी जगहों पर पानी भर गया है, जिससे लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं नागपुर में रात से हो रही आफत की बारिश को देखते हुए डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस ने ट्वीट किया है। नागपुर में कल रात हुई भारी बारिश की वजह से अंबाझरी झील ओवरफ्लो हो गई है और कुछ इलाकों में पानी घुस गया है। कलेक्टर ने बताया कि केवल चार घंटे में 100 मिलीमीटर से अधिक बारिश हुई। नागपुर कलेक्टर, नगर निगम कमिश्नर मौके पर पहुंच गए हैं और तुरंत जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं। निर्देश दिए गए हैं कि निचले इलाकों में फंसे नागरिकों की सबसे पहले मदद की जाए। बचाव कार्य के लिए एनडीआरएफ की एक टीम और एसडीआरएफ की दो टीमें तैनात की गई हैं। ऐसे ही पल पल की छोटी बड़ी और देश विदेश के खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए फेसबुक पेज को फॉलो करें। यदि आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी बटन दबाकर अल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि पल पल की खबर आप तक पहुंचे। जानकारी हासिल करने के लिए धन्यवाद।